नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good Living चैनल पे और भाई जो आज का वीडियो है वो प्लांट्स की growth के ऊपर है। और बिल्कुल दोस्तों, मेरे पास बहुत सारे ऐसे कमेंट आ रहे थे कि पर्सलेन पोर्चुलाका में हैवी फ्लावरिंग नहीं हो रही, अच्छी growth नहीं हो रही, तो उसके लिए हम क्या क्या उपाय करें। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, कितने भी आपके पास पौधे हों, छोटे हों बड़े हों, कटाई छटाई देखो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जितनी आप उसकी अच्छे से प्रूनिंग करोगे और जितनी अनवांटेड growth आप हटा दोगे, उतना ही प्लांट अच्छा हेल्दी भी लगेगा और अच्छे से ग्रो भी करेगा। और अगर इस तरह के छोटे छोटे फूलों वाले पौधे हैं तो वो ग्रो करने के साथ साथ ज़्यादा फ्लावरिंग भी करेंगे। और इसमें भी मैंने कुछ कटिंग्स भी लगा रखी हैं साथ साथ अपने पर्सलिन पोर्चुला का जब मैंने लगाए थे सारे, तब मैंने आपके साथ शेयर किए थे और कोई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ इनको, लेकिन फिर भी आप देखो कितनी अच्छी growth हो रही है। और जब भी मैं कहीं नए इस तरह के पौधे लगाती हूँ ना, कुछ खाली पड़ा हो, तो मैं यहीं से निकाल निकाल के लगाती हूँ। तो ये भी मत समझो कि मैंने इनको छेड़ा नहीं है, इनमें से बहुत सारी कटिंग्स मैं लेती रहती हूँ। और इसकी हैवी growth के लिए दोस्तों मैंने क्या किया, मुझे भी लग रहा था कि कम टाइम है गर्मियों का अब, तो अच्छे फूल आने चाहिए, तो मैंने इनके साथ क्या किया कि जैसे मैंने एक एक कटिंग लगाई थी ना, जैसे ही वो अच्छे से ग्रो हुई, मैंने उसकी टिप तोड़ दी थी। टिप तोड़ के मैंने इसके साइड में ही दोबारा से लगा दी थी। इसका मतलब एक नया प्लांट भी साथ में तैयार हो रहा था कटिंग के जरिए, और दूसरा जो मैंने टिप तोड़ी थी वहां से दो तीन ब्रांच और निकल रही थी। और यही तरीका है दोस्तों इन फूलों की growth को बढ़ाने का। और दूसरी बात जो मैं कहती रहती हूँ, क्योंकि ये सुकुलेंट फैमिली से है पर्सलेन पोर्चुलाका, तो इसके लिए आपको जो सोइल बनानी पड़ेगी वो थोड़ी सी पोरस बनानी पड़ेगी, क्योंकि इनको ज़्यादा पानी पसंद नहीं है। फूल भले ये सुंदर सुंदर खिलाते हो, लेकिन पानी इनको इतना कोई खास पसंद नहीं है, क्योंकि ये सुकुलेंट फैमिली से हैं, इनके अंदर खुद से इतना मॉइस्चर है। हाँ, इतना पानी होना चाहिए हल्का सा, बस मॉइस्ट हो इनकी मिट्टी और एकदम से पानी इनको टच होता हुआ निकल जाए। तो ज़्यादा इनको चिकनी मिट्टी नहीं है पसंद। और डेली दोस्तों दो तीन दिन की इकट्ठी करके मैं वीडियो आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि मुझे इतने सुंदर लगते हैं सुबह फूल बास्केट, मन खुश हो जाता है पीछे की तरफ आके। और इतनी अच्छी फ्लावरिंग होती है इस पे, कई बार तो बहुत ज़्यादा हो जाती है, जैसे बरसात होके हटी हो। और इसी तरीके से दोस्तों मैं हर पौधे की कटाई छटाई करती रहती हूँ, खाली मैं पर्सलेन पोर्चुलाका की नहीं कह रही। अभी कुछ ही दिन पहले देखो मैंने इसी की भी कटाई की थी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फैल रहा था, सारा का सारा ये जो प्लांट है ना पर्सलेन पोर्चुलाका पे आ रहा था। ये मैं बात इसलिए भी बता रही हूँ कि अगर आपके पर्सलेन या पोर्चुलाका किसी अंडर कवरिंग के है ना, तो भी उसमें कम फ्लावरिंग होगी, क्योंकि इनको एकदम ना शाइनिंग वाली धूप चाहिए। और ये पौधा सारा का सारा ना इधर आगे की तरफ गिरा हुआ था, इसी तरीके से फोर ओ क्लॉक के भी ऊपर आए हुए थे इनके। तो मैंने इन सब की कटाई की और उसके बाद मैंने जब देखा दो तीन दिन के बाद तो और ज़्यादा फ्लावरिंग होनी शुरू होगी। और जहाँ से इनकी हल्की सी growth कम हो रही थी या दब सी रही थी, तो वहां से भी अच्छे से ग्रो करके ये पूरे के पूरे डब्बे से पूरे भर गए। तो ये देखो आप कितनी अच्छी अब इसमें फ्लावरिंग हो रही है। अभी बहुत ज़्यादा तेज़ धूप का टाइम है, और सुबह जब जैसे सूरज निकलता है ना, तब ज़्यादा फ्लावरिंग होती है और जैसे जैसे सूरज बहुत ज़्यादा तेज चढ़ जाता है ना, फिर ये थोड़े से मतलब डल से हो जाते हैं, जैसा कि अब आपको लग रहा होगा। नहीं तो सुबह सुबह ना इनको देख के मज़ा ही आ जाता है। किसी किसी दिन तो बहुत सारे फूल खिलते हैं अलग अलग रंगों के और बिल्कुल ऐसे लगता है दोस्तों जैसे आर्टिफिशियल गुलदस्ते से हों। और वही टिप जो मैं आपको बता रही हूँ, वही मैं करती रहती हूँ। इनको जब मुझे लगता है कि एक डंडी पे से स्पेंट हो गए हैं फ्लावर, मैं उस डंडी को तोड़ देती हूँ, उसको कहीं और लगा देती हूँ बर्ड्स हटा के, और वहाँ से फिर नई नई growth निकलती है नई नई बर्ड्स बनती हैं। अगर आप पुरानी growth को ऐसे ही छोड़ दोगे तो नई बर्ड्स नहीं बनेंगी, नई ब्रांचेज नहीं निकलेंगी और नई ब्रांच नहीं निकलेंगी तो नए फ्लावर भी नहीं आएँगे। तो एक जो ब्रांच है उस पर अगर अगर फ्लावर आके स्पेंट हो गया है तो आपको उसको हटाना ही पड़ेगा और उसका भी ऊपर का आप हटा के उसको दूसरी जगह लगा दो या वहीं पे लगा दो, तो इससे क्या होता है, इसकी growth ज़्यादा बढ़ती है, जैसा कि आप देख रहे हो। और इन बास्केट में दोस्तों मैंने तो बहुत कुछ लगा रखा है, आ, लेकिन जब ये सिंगल सिंगल कटिंग लगाई थी लग भी नहीं रहा था कि इतना भर जाएँगी ये। तो बस मैंने भी यही उपाय किया, आप भी ये करना। और मट्टी के लिए मैं बता ही रही हूँ, वही इसकी पोरस मट्टी आपने बनानी होगी। और भी अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा देना है, अच्छे से और ज़्यादा फूल खिलाने हैं, तो घर में जो चाय बनती है उसकी पत्ती को भी आप यूज़ कर सकते हो वॉश करके। और जिसके भाई बिल्कुल भी फूल नहीं खिल रहे तो उसका सारा कुछ करने के बाद धूप में भी रखे हैं, मट्टी भी ठीक है, तो हो सकता है भी आपकी मट्टी एल्कलाइन हो। तो इन फूलों को खिलाने के लिए थोड़ी सी एसिडिक मट्टी चाहिए होती है, इसीलिए जब बरसात होती है ना उसके बाद ये फूल ज़्यादा खिलते हैं, क्योंकि बरसात का पानी थोड़ा सा एसिडिक होता है जिससे कि फूल ज़्यादा मात्रा में खिलते हैं। वो आप आर्टिफिशियली भी कर सकते हो, कोई भी खटास वाली चीज़ पानी में मिक्स करके इसमें डाल सकते हो। पनीर का पानी हो गया, खट्टा दही हो गया, पानी में मिक्स करके डाल दो, छाछ है खट्टी हो गई है वो पानी में मिक्स करके डाल दो, लेमन है स्क्वीज कर लिया आपने, उसके छिलकों को पानी में डिप करके रखो और अगले दिन उनको भी आप डाल सकते हो। और ये देखो इसमें जो मैंने नई नई कटिंग्स लगाई थी ना वो भी बहुत अच्छे से उग रही हैं। पर्पल हार्ट भी मैंने नया ही लगाया था, देखो सारी कटिंग मैंने नई नई लगाई थी इसमें, और देखो सारी उग रही है ना, देखो देखो सारी बोगनविला की मैंने नई नई कटिंग लगाई थी इसमें अलग अलग रंगों की। और अभी कुछ ही दिन पहले तो लगाई थी, आपके साथ शेयर भी किया था वो वीडियो। और सारा का सारा मामला ठीक चल रहा है। और ये जामुन के पौधे भी उग रहे हैं, मैंने इसमें गुठलियाँ <laughs> डाली थी, इनको भी निकालना है और निकाल लूँगी ये भी किसी दिन। और चलते हैं दोस्तों अब अपनी क्यारी के पास, जो कि आप बोल रहे थे आपकी फूलों की क्यारी की क्या हाल है, भाई उसके बहुत ठीक हाल है। और इस टाइम बहुत तेज़ धूप हो रही है जैसा कि मैं बता ही रही थी आपको। और अब ये थोड़े से डल से लग रहे हैं, ज़्यादा तेज़ धूप है ना। तो ये दोस्तों सदाबहार के जो फूल है ना, ये ये समझ लो कि सुंदर तो लगते ही हैं देखने में फूलों वाले पौधे, लेकिन वैसे ही भी दोस्तों इनके, इसके जो पत्ते हैं बहुत न्यूट्रिशियस हैं और बहुत सारी बीमारियों का इलाज भी है इनके अंदर। तो इसको तो देखो आपको ज़रूर लगाना चाहिए और मेरे तो नेचुरली अपने आप से उग रहे हैं। मैंने इस क्यारी को बनाते वक्त थोड़े से बीज डाले थे और ये भी देखो कटाई छटाई करती रहती हूँ ना मैं इसकी। देखो पूरा मतलब मट्टी तो दिख ही नहीं रही कहाँ ये उग रहे हैं कहाँ नहीं उग रहे। पूरा का पूरा इन्होंने क्यारी को भर रखा है। और बिल्कुल दोस्तों मेरी एक्सपेरिमेंटल सी क्यारी है, कोई भी किचन में से बीज निकलते हैं कुछ भी एक्स्ट्रा कुछ भी मिलता है मुझे, मैं इसमें ही डाल देती हूँ। पौधा बने ना बने वो अलग इच्छा है, लेकिन इसमें मैं डालती रहती हूँ। और अब आते हैं उस बेल की तरफ जो कि वाइट अपराजिता है कोने में, शायद मैंने कोई बीज दबा दिया होगा। और इसमें देखो, इसमें भी कोने में मनी प्लांट के साथ चल रही है ये, कॉर्नर सा है ये खाली सा। और ये देखो इसमें भी कितने अच्छे फूल आ रहे हैं ना। और जो आप कहते हो ना कि पनीर का पानी इनका पानी, तो दोस्तों इस पौधे में भी बिल्कुल फूल नहीं आते थे और अब देखो इसमें इतना भारी फूल आता है कि इसने ब्रांच को भी नीचे झुका रखा है। तो ये होता है देसी चीजों का असर। और भाई हमारी ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन पे भी फूल आने लगे हैं और मुझे बहुत सुंदर लगते हैं फूल। मुझे पर्सनली ये बेल बहुत पसंद है। एक तो ये फूल बहुत अच्छे आते हैं और ऊपर से बेल देखने में भी अच्छी लगती है। और कई जगह पे ये घुमेरी सी बन गई है अब, और इसका मतलब इसमें फूल आएंगे। और आप देख रहे होगे ब्रांचेज में इसके जड़ें भी बन रही हैं, है ना। तो इसको उगाना ही बड़ा आसान है, कोई भी ब्रांच इसकी तोड़ो जड़ समेत और इसको उगा दो। तो वो तरीका मैंने अभी कुछ ही दिन पहले आपके साथ शेयर किया था जब मैंने इसकी वीडियो बनाई थी। तो जगह जगह से देखो इसकी ब्रांचेस पे ना जड़ें दिख रही होंगी, तो वहीं से उगते हैं ये। तो यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो इसका मतलब आपको वीडियो पसंद है, लाइक जरूर किया करो, अपने जैसे लोगों को शेयर भी किया करो। और ज़्यादा अच्छे लगते हैं वीडियो तो भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखा करो, ताकि मेरे भी सब्सक्राइबर बढ़े और आपको भी अच्छी अच्छी वीडियो रेगुलर मिलती।